पशु की केवल mucous membrane देख के आप बता सकते हैं कि पशु अगर ब्याने के बाद नीचे बैठा है तो इसमें Milk fever हुआ है, कैल्शियम की कमी हुई है नहीं हुई है। इसे समझते हैं, ट्रिपैनोसोमाइसिस समझते हैं, सिम्टम्स नहीं दिखाता लेकिन उसके अंदर रहता है प्रोटोजोअल रोग। साथियों अगर आपको mucous membrane देखना आ गया है तो आप पशु की आधी से ज़्यादा बीमारी हो तो mucous membrane को देख के आप पता लगा लेंगे और उनका आप सही से ट्रीटमेंट कर देंगे। हम mucous membrane क्यों देखते हैं? क्योंकि जो बड़ी बड़ी पशु में घातक बीमारियां होती उनके लक्षण, जो लक्षण हमें दिखाई नहीं देती वह लक्षण हमें mucous membrane में दिखाई देते हैं, यानी पशु की आंख में दिखाई देते हैं। तो अगर आपने पशु की आंख देखना सीख ली और उसमें वो ऐसे कैसे परिवर्तन होता है, उस आंख कैसे रंग बदलती है, किस बीमारी में रंग कैसा हो जाता है, मटमैला हो जाता है, क्या हो जाता है, यही जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो आप पशु की आधी बीमारियों का इलाज तो केवल mucous membrane देख के ही पता लगा के कर देते। सबसे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि पशुपालन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हमारे चैनल पर आपको मिलता है। अब कई कई बार क्या होता है, हम पशु की म्यूकस को देखते हैं लेकिन हमें समझ में नहीं आता, हम उसके आंख को खोलकर देख लेते हैं, फिर सोचते हैं कि यहाँ पर यहाँ तो कुछ नहीं मिल रहा है, अब इतनी बीमारी में किसका नाम देंगे, क्या ये वही बीमारी है, इसकी म्यूकस तो लाल हो रही है, आंख सफेद हो रही है, आंख वो हो रही, आप किस बीमारी की ओर जाएंगे? तो यह बहुत बड़ी समस्या है। और साथियों बात करें कि किस बीमारी में कैसी म्यूकस दिखती है, उसका रंग कैसा होता है और हमें कैसे पता चलेगा, और उसके बाद हम कैसे डायग्नोस करेंगे उस बीमारी की ओर जहां पर हमें लक्षण गुप्त मिले, जहां पर पशु कोई सिम्टम्स नहीं दिखा रहा हो लेकिन बीमार है, तो वहां पर mucous membrane हमें कैसे दिखा देगी कि इस पशु को यह बीमारी। सबसे पहले बात करें बीमारी की, तो सबसे पहले अगर आपको mucous membrane कैसी दिखे, पूरी तरीके से वाइट मिले। वाइट से स्टार्ट करते हैं हम कि अगर आपको mucous membrane, जैसे ये देखिए mucous membrane, अब ये mucous membrane देख लिया आपने, पूरी तरीके से वाइट है, न लाल है न गुलाबी नहीं हरी न पीली, कुछ भी नहीं, एकदम से वाइट है। अब ये वाइट mucous membrane हम किन किन केस में मिलती है हमें, एक तो जहां पर ज्यादा पशु का अगर ब्लड ज्यादा लॉस हुआ है, पशु कहीं पे एक्सीडेंट हो गया तो वहां पर उसका ब्लड लॉस हो गया तो आपको mucous membrane वाइट मिलेगी। पशु को Joundice हो गया है, वहां पर भी आपको आधी जगह पर वाइट और येलो मिलने के चांस है। लेकिन अगर पशु को Babesiosis, अगर ज्यादा मात्रा में Babesiosis पहले हो गया था और उसका ब्लड लॉस हो गया है, उसके बाद आपको वाइट मिलेगी। आप पशु मालिक से चाहे ट्राई कर सकते हैं, क्या इसको पहले Babesiosis हुआ था, क्या इसने लाल पेशाब किया था पहले एक महीने पहले, उसके बाद अगर एक महीने बाद अगर पशु बीमार हुआ है तो आपको वहां पर वाइट मिलेगी और वहां पर आपको फेरिटास इंजेक्शन लगाने की जरूरत पड़ेगी। देखिए कहां से कहां पर पहुंच रही mucous membrane. इसके अलावा जहां पर पशु नीचे बैठ जाए, पशु के शरीर में अगर पानी की कमी होने लगती है, पशु के शरीर में अगर फोलिक एसिड की कमी होने लगती है यानी खून की कमी होने लगती है, तो वहां पर हमें एनीमिया मिलता है पशुओं में। पशुओं में एनीमिया जब रोग हो जाता है वहां पर पूरी म्यूकस उसकी वाइट हो जाती है।
और जो पशु आठ महीने के पशु गाभिन, आठ महीने के गाभिन पशु बैठ जाते हैं, वहाँ पर उनमें टॉक्सीमिया डेवलप हो जाता है, तो वहाँ पर भी उनमें हमें वाइट mucous membrane देखने को मिलेगी। इसके अलावा Downer cow syndrome में आपको mucous membrane वाइट और मटमैली मिल सकती है, ऐसी इसमें मिलती है। आप यहाँ से पता लगा लें कि यह पशु Downer cow syndrome में है या किसी और कंडीशन में पशु नीचे बैठा हुआ है, तो आप यहाँ से भी इसका पता लगा सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए पशु आठ दिन से बैठा हुआ, वह खड़ा नहीं हो रहा है, खड़े होने की कोशिश करता है, यानी अनेबल टू स्टैंड में अगर कोई लवार चला गया तो उस लवारे की अगर आप mucous membrane देखेंगे तो वहां पर आपको वाइट mucous membrane मिलेगी। यह भी उसी का परिणाम है तो इसमें ब्लड लॉस हुआ है। यहाँ पर हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें ड्रिप चढ़ाने की जरूरत पड़ती है। जहाँ पर भी आपको वाइट mucous membrane मिले, यह संकेत है कि या तो पशु को एनीमिया हुआ है या पशु को ज़्यादा ब्लड लॉस हुआ है। यहाँ पर हमें डिहाइड्रेशन की ओर भी जाना पड़ता है, यानी यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि पशु के शरीर में पानी की कमी हो रही है, यहाँ पर हमें पशु को पानी देना बेहद जरूरी है। साथियों यहाँ से आप ऐसे पता लगा सकते हैं। बात करें अदर बीमारियाँ की, जैसे पशु को गलघोटू हुआ है या पशु को लंगड़ा बुखार हुआ है या फिर ट्रेपानोसोमाइसिस यानी सर्रा रोग हुआ है पशु को, यह बीमारी हुई है पशु को, तो यहाँ पर क्या हुई, यदि पशु को इन्फेक्शन हुआ है उसके कारण भी पशु को तापमान हाई हो रहा है, तो वहां पर आपको क्या मिलेगी, mucous membrane आपको रेड मिलेगी। अब समझना मेरी बात को, यदि कोई बड़ी बीमारी है जैसे गलघोटू है, ब्लैक वाटर है या और अदर डिजीज है जैसे Joundice है या और कोई डिजीज है जो बड़ी भयानक है जिसमें पशु की मौत के ज़्यादा चांस रहते हैं, खुर पका मुंह पका हो गया, ऐसी वायरल डिजीज में आपको mucous membrane क्या मिलेगी, रेड मिलेगी। जिन जिन बीमारियों में पशु का टेम्परेचर हाई रहेगा उसमें हमें क्या होगा कि mucous membrane हमें कैसे मिलेगी, रेड मिलेगी, यानी mucous membrane हमें लाल मिलेगी। लेकिन ट्रिपानोसोमाइसिस यानी प्रोटोजोअल रोग एक ऐसी कंडीशन होती है उसमें जिसमें mucous membrane को पहचानना हमें बेहद ज़रूरी है, और वहाँ पर पहचानने में कुछ ऐसी मिस्टेक्स आती है जिनके कारण लोग वहाँ पर पहचान नहीं पाते, क्योंकि वो वहाँ पर बेरी नहीं लगा सकते, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि यह प्रोटोजोअल रोग है या नहीं है। क्योंकि जब प्रोटोजोअल रोग होता है पशु में हम Babesiosis समझते हैं, ट्रिपैनोसोमाइसिस समझते हैं, सिम्टम्स नहीं दिखाता लेकिन उसके अंदर रहता है प्रोटोजोअल रोग, प्रोटोजोअल डिजीज उसके अंदर है, लेकिन वह पशु सिम्टम्स नहीं दिखा रहा है, खाना पीना बंद कर दिया, पशु बीमार है, तो हमें कहाँ से पता चलेगा, पशु की आंख से। अब अगर आपने गलघोटू अदर कोई भी बीमारियां है जो प्रोटोजोअल रोग से अलग है, अगर उनके कारण पशु की आंख लाल हो रही है तो वह तो पूरी लाल रहेगी, पूरी खून जैसी रहेगी। लेकिन अगर प्रोटोजोअल रोग के कारण पशु की आंख में रेडनेस है तो वहां पर आप क्या करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा? पशु की mucous membrane देखी आपने, mucous membrane देख ली। अब म्यूकस में आपको क्या मिलेगा, म्यूकस रेड तो रहेगी, लेकिन आप उसको नजदीक से देखें कि रेड के अंदर पशु की लाल mucous membrane के अंदर और भी लाल लाल आपको धब्बे दिखाई देंगे, छोटे छोटे कण के हिसाब से आपको रेडनेस धब्बे दिखाई देंगे, और ये धब्बे आप पशु की वल्वा में भी देख सकते हैं।
आपको क्या देखना है, पशु की म्यूकस में अगर आपको रेडनेस, लाल लाल धब्बे दिखाई दे, चाहे पशु को सर्रा नहीं हुआ हो, चाहे पशु Babesiosis नहीं हुआ, चाहे पशु को प्रोटोजोल या सर्रा के कोई लक्षण नहीं आते हो, लेकिन अगर आपको यह रेड रेड धब्बा मिल जाए तो यहाँ पर आप बेरिनिल लगाने से कभी मत चूकना। यहाँ पर आप जब तक बेरिनिल नहीं लगाएगी, चाहे मेलोक्सिपेरा कोई सी भी एंटीबायोटिक लगा दे, कोई डिजीज काम नहीं करेगी, क्योंकि यह प्रोटोजोल रोग है और प्रोटोजोल रोग बेरिनिल से ही कवर होते हैं। इसके अलावा सर्राल इंजेक्शन या अदर कई इंजेक्शन आते हैं जिनसे हम कवर कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर दूसरे दूसरे अदर इंजेक्शन लगा के पशु को ठीक कर सकते हैं, ऐसा कभी नहीं होगा। तो प्रोटोजोल रोग की पहचान है कि पशु की mucous membrane में क्या होगा, लाल लाल हमें धब्बे दिखाई देंगे। यहाँ से आप सारे प्रोटोजोल रोग की आप पहचान कर सकते हैं और पशु को ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा जब पशु की mucous membrane अगर आपको येलो दिखाई दे, पीली दिखाई दे, तो यह किन केस में होता है साथ ही जब पशु को Joundice यानी जब पीलिया रोग हो जाता है तब हमें यह भी केस में देखने को मिलता है। और इसकी तो आसानी से आप पहचान कर सकते हैं क्योंकि इसमें साथ वल्वा भी येलो होगा, पशु का मुंह भी पीला हो जाएगा, पशु की आंखें पीली हो जाएगी, सारी जगह पेशाब भी पीला करने लगेगा। यह सारे सिम्टम्स है पीलिया के। लेकिन पीलिया को हमें कैसे पहचानना है कि सिम्टम्स हमें जहाँ पर वल्वे में नहीं दिखाई दे, पेशाब में नहीं दिखाई दे, लेकिन आपने उसकी म्यूकस को देखा है, यदि म्यूकस उसकी येलो है तो आप समझ ले कि यह पीलिया का केस है, यह Joundice है, तो हमें इसका Joundice का ही ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। और एक बात और है कि पशु ब्याने के तुरंत बाद यदि पशु नीचे बैठ जाता है तो वहां पर Milk fever होता है और, और कोई होता है, यह भी जांच आप कैसे कर सकते हैं? पशु की केवल mucous membrane देख के आप बता सकते हैं कि पशु अगर ब्याने के बाद नीचे बैठा है तो इसमें Milk fever हुआ है, कैल्शियम की कमी हुई है नहीं हुई है। अगर पशु की म्यूकस लाल है तो समझ ले कि यह Milk fever का केस है। अगर पशु की म्यूकस व्हाइट है तो समझ ले यहाँ पर कैल्शियम लगाने की जरूरत बिल्कुल नहीं, यहाँ पर हमें दस एम एल फेरिटा और पशु को दो ड्रिप हमें लगा देंगे तो पशु हमारा चुटकी में ठीक हो जाएगा। साथियों mucous membrane देखकर आप पशु को जादुई ट्रीटमेंट कर सकते हो और पशु को आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो साथियों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आपके लिए ऐसे हेल्पफुल कंटेंट मैं लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।